हेलो चैंपियंस, आई होप आप लोग हमेशा की तरह स्वस्थ और मस्त हैं। दोस्तों, मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में वेलकम करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के साथ मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की एक सीरीज शुरू करने जा रहा हूं जो आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल होगी, कीपिंग CBSE BOARD का 2024 का बोर्ड एग्जाम इन माइंड। अब आप कह सकते हो सर आपको कैसे पता कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और यही आएंगे? मैं इस बेसिस पे कह सकता हूं क्योंकि मैंने CBSE BOARD के क्वेश्चन पेपर्स 2012 से लेकर के 2023 तक के CBSE BOARD के जितने भी क्वेश्चन पेपर्स थे मैंने उन सभी को देखा, उनकी एनालिसिस करी, उसके बाद इन क्वेश्चंस की लिस्ट तैयार करी है। तो आप भरोसा कर सकते हैं और आपको आपके प्री बोर्ड में भी डेफिनेटली इसका फायदा होगा। CBSE BOARD के फाइनल एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में जो कि 7 मार्च 2024 को होने जा रहा है, उसमें तो फायदा होगा ही होगा। और हम लोग ये जो सीरीज है इसमें हम 1 मार्कर क्वेश्चन भी करेंगे, 2 मार्कर भी करेंगे, 3 मार्कर भी करेंगे और 5 मार्कर क्वेश्चंस भी करेंगे। रही बात केस बेस्ड क्वेश्चंस की और मैप बेस्ड क्वेश्चंस की, तो उसके लिए अलग डेडिकेटेड वीडियोस होंगे। और इसमें हम इस सीरीज में हम history, geography, political science and economics, इन चारों सब्जेक्ट्स, बेसिकली इस history में जो चार हमारे सब्जेक्ट्स हैं, इन चारों के हर चैप्टर जो इस बार के CBSE BOARD के एग्जाम में आ रहा है उसको कवर करते हैं। तो चलिए इसी के साथ हम लोग शुरू करते हैं। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है, आज हम लोग print culture and the modern world history का पांचवा चैप्टर जो आप लोगों को बहुत टफ लगता है, राइट, तो उसी से हम लोग शुरू करने वाले हैं। और आपको पता है कि पूरा चैप्टर आ रहा है, है ना। तो ये है हमारा most important very short answer questions. दोस्तों एक चीज वीडियो को शुरू करने से बता दूं, वीडियो को शुरू करने से पहले शेयर कर दूं आप लोगों को, जो ये 2 मार्कर क्वेश्चंस होते हैं उनका आंसर आपको केवल 40 वर्ड्स में लिखना है। इनको आपको केवल 40 वर्ड्स में लिखना है, इससे ज्यादा आप लोग आ, मत लिखिए क्योंकि अदर क्वेश्चंस के आंसर्स को लिखने का टाइम कम हो जाएगा और एग्जामिनर आपको 2 मार्क्स से ज्यादा तो देगा ही नहीं, है ना। तो चलिए देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। हमारा पहला क्वेश्चन है व्हाट इज अ मैन्युस्क्रिप्ट। दूसरा, इसी पहले क्वेश्चन का दूसरा पार्ट क्या है, why could it not satisfy the ever increasing demand for books in fourteen century Europe. या यही क्वेश्चन दूसरे फॉर्म में आ सकता है। दूसरे फॉर्म में कैसे हो सकता है, डिस्कस द लिमिटेशंस और शॉर्टकमिंग्स ऑफ मैन्युस्क्रिप्ट्स। देखिए क्वेश्चन की वर्डिंग थोड़ी बहुत वो ट्विस्ट कर देंगे, चेंज कर देंगे, लेकिन अगर आपने टॉपिक को अच्छे से समझा हुआ है तो आप, यानी आपका कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो आप उसे अटेम्प्ट कर ही लेंगे, राइट। तो क्वेश्चन है क्या, इस क्वेश्चन में क्या है कि व्हाट इज मैन्युस्क्रिप्ट। दोस्तों बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में कोई भी डॉक्यूमेंट हो या बुक हो जो हैंड रिटन हो, यानी हैंड रिटन बुक और डॉक्यूमेंट को हम मैन्युस्क्रिप्ट बोलते हैं। अब कह रहे हैं कि जो मैन्युस्क्रिप्ट था इसकी लिमिटेशंस क्या थी या डिमेरिट्स क्या थी या शॉर्टकमिंग्स क्या थी।
क्यों ये ever increasing demand for books in Europe in fourteen century क्यों नहीं ये पूरी कर पा रही थी? इसकी लिमिटेशंस थी। आइए देखते हैं क्या क्या। पहले हम लोग देखते हैं manuscript is a hand written book और अ डॉक्यूमेंट, आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। दूसरा, the production of hand written manuscripts could not satisfy the ever increasing demand for books because, पहले आप लोग जानते हैं कि कॉपिंग में बहुत ज्यादा टाइम लगता है और उस समय जो पेपर की क्वालिटी होती थी और जो इंक की क्वालिटी होती थी वो आज की तरह इतनी अच्छी नहीं थी कि पेपर पे आपने लिखा इंक वो जल्दी तुरंत ही सूख जाती थी, ऐसा नहीं होता था। आइए देखते हैं क्या क्या प्रॉब्लम्स थी। Copying was an expensive, laborious and time consuming business. हाथ से किताबें लिखने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता था और लेबोरियस, लेबोरियस तो होता ही है, इसीलिए आप लोग कई बार, अ, टाइम पे नोट्स सबमिट नहीं करते हो <laughs> अपने इंटरनल असेसमेंट वाले, राइट। अच्छा, एक्सपेंसिव, एक्सपेंसिव इसलिए होता था क्योंकि उस समय पेपर भी महँगा होता था, इंक आज की तरह इजीली अवेलेबल नहीं होती थी। तो हम लोगों ने क्या देखा, मैन्युस्क्रिप्ट की प्रॉब्लम क्या थी, ये एक्सपेंसिव था, लेबोरियस था, टाइम कंज्यूमिंग था, पहला तो ये हो गया। दूसरी प्रॉब्लम क्या थी इसके साथ, मैन्युस्क्रिप्ट्स वर फ्रेजाइल, यानी अगर इसे कायदे से अच्छे से प्रिकॉशन लेके अगर हैंडल नहीं करोगे तो क्या फट जाती थी, क्योंकि पेपर्स उतने अच्छी क्वालिटी के नहीं होते थे जितने अच्छी क्वालिटी के पेपर्स हम आज यूज करते हैं। क्या होते थे, manuscripts were fragile, awkward to handle and could not be carried around और रेड इजीली। तो हम लोगों ने क्या देखा, क्योंकि बेसिकली दो बहुत, अ, बेसिकली अगर आप लोग देखो तो एक्सपेंसिव, लेबोरियस, टाइम कंज्यूमिंग हो गया, fragile, awkward to handle, could not be carried around around और रेड इजीली, ये मैन्युस्क्रिप्ट के साथ प्रॉब्लम थी, इसीलिए बुक्स की जो एवर इंक्रीजिंग डिमांड थी वो फुलफिल नहीं हो पा रही थी, राइट। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। चलिए दूसरे टॉपिक पे मूव करते हैं एंड हमारा दूसरा क्वेश्चन है, why were many people in Europe apprehensive of the effects of easier access to the printed word, right? जब प्रिंट रेवोल्यूशन आ गया यूरोप में तो ढेर सारे लोग ये प्रिंटेड मटेरियल जो इजीली अवेलेबल था उससे ढेर सारे लोग बहुत डरते थे। इसमें मेन था Roman Catholic church and monarch. क्यों? क्योंकि इससे पहले रोमन कैथोलिक चर्च जो लोगों को बोल देता था लोग चुपचाप उसकी बात मान लेते थे। लोग अपने आइडियाज, प्रिंट रेवोल्यूशन से पहले लोग अपने आइडियाज एक दूसरे से शेयर नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब प्रिंट रेवोल्यूशन के बाद आइए देखते हैं क्या क्या हुआ। Everyone did not welcome the printed books, right? Everyone में कौन था? मो-, जैसा मैंने बोला कि इसमें मोस्टली, मतलब एवरीवन में सबसे ज्यादा आगे बढ़ चढ़ करके कौन थे प्रिंट का अपोज करने में? Roman Catholic church and monarch. क्योंकि Roman Catholic church and monarch की पावर को, अथॉरिटी को ये चैलेंज कर रहा था। क्यों? क्योंकि लोग अब अपने आइडियाज, इसमें सबसे बड़ा नाम मार्टिन लूथर का है, इरेस्मस भी थे उसमें, क्योंकि लोग ये लोग लोगों में अवेयरनेस फैल रही थी, लोग एक दूसरे के थॉट्स को सुन रहे थे, समझ रहे थे, लोग सोचने का एक नया तरीका सीख रहे थे, राइट। तो देखते हैं, so everyone did not welcome the printed books and those who did, जिन्होंने वेलकम भी किया उनको भी डर लग रहा था। जैसे कि आजकल आप लोगों के पेरेंट्स को लगता है ना कि बच्चे के हाथ में मोबाइल है, पता नहीं वो मोबाइल पे क्या देखेगा, राइट। लेकिन पेरेंट्स तो आपकी भलाई के लिए या हमारी भलाई के लिए बात करते हैं, लेकिन ये रोमन कैथोलिक चर्च और मोनार्क वो अपनी अथॉरिटी को मेंटेन करने के लिए प्रिंट को अपोज कर रहे थे। आइए देखते हैं। It was feared that if there was no control over what was printed and read, then rebellious and irreligious thoughts. यहां पे इरिलीजियस का मतलब क्या हुआ? इरिलीजियस का मतलब हुआ कि रोमन कैथोलिक चर्च ने जो बात बता दी, अगर आप उसको मानोगे तो आप रिलीजियस हो, अगर आपने उसके खिलाफ में कुछ किया, यानी रोमन कैथोलिक चर्च ने जो बात नहीं बोली है उसको आपने किया तो आप इरिलीजियस हो गए, राइट। तो it was feared that if there was no control over what was printed and read, rebellious and irreligious thoughts might spread. जैसे मार्टिन लूथर ने 95 थीसिस लिखी, रोमन कैथोलिक चर्च का क्या हुआ, डिवीजन हो गया, right. If that happened the authority of valuable literature would be destroyed. दूसरा, expressed by religious authorities and monarchs. Religious authority मतलब रोमन कैथोलिक चर्च हो गया, मोनार्क मतलब किंग हो गया, right. As well as many writers, writers में आप इरेस्मस दे सकते हैं, artist. This was anxiety, this anxiety was the basis of widespread criticism of the new printed literature. इस पे क्वेश्चन और बन सकता है, why was the why was there widespread criticism of the new printed literature in Europe? तो क्वेश्चन कैसा भी आए, अगर आपने कॉन्सेप्ट समझा तो आप अटेम्प्ट कर लेंगे। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, why was the transition from a hearing public to reading public not simple? पहले क्या था यूरोप में, जब जब तक मार्को यानी मार्को पोलो 1295 में ले गए थे वुड ब्लॉक प्रिंटिंग की टेक्निक, राइट। उसके बाद बुक्स अवेलेबल होने लगी, है ना। उसके बाद फिर गुटेनबर्ग ने 1448 में प्रिंटिंग, अब जो अपने जो प्रिंटिंग प्रेस बनाई थी उसको परफेक्ट कर दिया, तो बुक्स इजीली अवेलेबल होने लगी। बट अच्छा, इससे पहले क्या था, इससे पहले लोग क्या करते थे, जो रिच लोग होते थे वो तो बुक पढ़ते थे, बट जो पुअर लोग होते थे वो सुनी सुनाई चीजों पे भरोसा करके काम चलाते थे, राइट। लेकिन अब बुक्स इजीली अवेलेबल हो गई, लेकिन बुक्स के अवेलेबल हो जाने से सारे लोग बुक्स पढ़ना शुरू नहीं कर देते हैं या नहीं कर सकते हैं, क्योंकि बुक पढ़ने के लिए पढ़ना आना चाहिए। आइए देखते हैं क्या कुछ है। देखिए, books could be read only by the literate. Books तो आ गई, लेकिन जो लिटरेसी रेट था यूरोप में, आज भी उस समय की बात हो रही है, But the rates of literacy in most, in most European countries were very low till, till the twentieth century. तो पहला प्रॉब्लम यह हो गई, यानी जो हियरिंग पब्लिक थी उसका ओवरनाइट रीडिंग पब्लिक में ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हो सका, हो, हो पाया था। क्यों? क्योंकि लोग लिटरेट नहीं थे, राइट। अब पब्लिशर के सामने एक बहुत बड़ी, अ, प्रॉब्लम थी। तो पब्लिशर्स एंड प्रिंटर्स ऐसे टॉपिक्स पे बुक्स, अ, प्रिंट करते थे। कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं जो बड़े कॉमन होते हैं, जैसे एंटरटेनमेंट सबको अच्छा लगता है, या रिलीजन हो गया, रिलीजन हो गया, एंटरटेनमेंट हो गया, है ना। तो ऐसे टॉपिक्स, पॉपुलर टॉपिक्स लेते थे और उस पर बुक्स प्रिंट करते थे। आइए देखते हैं। Publishers had to keep in mind the wider reach of the printed work, यानी ऐसी बुक प्रिंट करो जो हर व्यक्ति को, ऐसे टॉपिक को पे बुक प्रिंट करो जो हर व्यक्ति को अच्छी लगे, जो हर व्यक्ति उसे पढ़ना या सुनना चाहे। यानी पब्लिशर्स जानबूझ करके नोइंगली पर्पजली ऐसा करते थे कि ऐसी टॉपिक पे बुक छापो कि जो पढ़ सकता है वो तो बुक खरीदे, जो नहीं पढ़ सकता वो भी बुक खरीद ले, क्योंकि वो किसी से पढ़वा के सुन लेगा, राइट। तो आइए देखते हैं। Even those who did not read could certainly enjoy listening to books being read out. ये तो पब्लिशर्स ने क्या, प्रिंटर्स ने क्या, printers began publishing popular ballads and folk tales and such books would be, such books would be profusely illustrated with pictures. तो जो पॉपुलर फोक टेल्स होती थी, जो पॉपुलर बैलेड्स होती थी, उसको प्रिंट करते थे और उसको बढ़िया, खूब बढ़िया उस पर चित्रकारी करते थे, यानी ड्राइंग वगैरह बढ़िया बनाते थे पेजेस पे, ताकि बुक देखने में अट्रैक्टिव लगे। तो आइए हम लोग समझ लेते हैं कि ये बैलेड्स क्या होता है। बेसिकली बैलेड एक तरह की स्टोरी होती है जिसे पढ़ करके नहीं, मतलब जिसे गा करके सुनाया जाता है, यानी in the form of poetry, यानी कहानी, कहानी को पोएम के फॉर्म में सुनाया जाता है, राइट, उसे बैलेड्स बोलते हैं। और फॉक टेल क्या होता है? फॉक टेल बेसिकली एक स्टोरी होती है, बट ये स्टोरी पढ़ करके नहीं सुनाई जाती, from one generation to other generation ये सुन सुन करके स्टोरीज पास ऑन होती हैं, राइट। चलिए फिर आगे क्या हुआ, these were the, these were then sung and recited at gatherings in villages and taverns या टवर्न्स इन टाउन। टवर्न्स क्या होते हैं भाई? टवर्न इज अ प्लेस जहां पे वाइन सर्व करी जाती है, फूड सर्व करा जाता है, लोग, इट इज कॉमन प्लेस जहां पे लोग एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। बेसिकली आज, आज का पब अगर आप समझें तो टवर्न को आज के जो मॉडर्न टाइम्स का पब है वो मेडिवल टाइम के यूरोप में उसे टवर्न बोलते थे, right. Pub is the perfect example to understand. चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, What was Protestant Reformation? देखिए जो रिलीजियस अथॉरिटी थी यानी रोमन कैथोलिक चर्च और मोनार्क को जो, जो डर था वही हुआ कि इरिलीजियस एंड, uh, रेबेलियस आइडियाज फैलेंगे, तो वही हुआ। प्रिंट का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन था इससे पहले। अब देखो अगर प्रिंट ना होता तो क्या Martin Luther person to person door to door जाके लोगों को बताते, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता, राइट। लेकिन प्रिंट की वजह से, राइट। आइए देखते हैं क्या हुआ। What was Protestant Reformation? Basically मैं आपको बता दूं जो रोमन कैथोलिक चर्च था वो बहुत ही करप्ट हो गया था। फॉर एग्जाम्पल, हालांकि एनसीईआरटी में नहीं दिया है बट आप लोगों को समझाने के लिए मैं शेयर कर रहा हूं, बहुत जरूरी भी है। रोमन कैथोलिक चर्च के जो प्रीस्ट थे, केवल रोमन कैथोलिक चर्च का प्रीस्ट ही बाइबल को पढ़ सकता था, इंटरप्रीट कर सकता था, यानी एक्सप्लेन कर सकता था और टीच कर सकता था, और कोई नहीं कर सकता था। पहला तो एक करप्ट प्रैक्टिस थी। दूसरा जो कि लॉजिकली बहुत ही गलत है, दूसरा क्या था, रोमन कैथोलिक चर्च के प्रीस्ट कहते थे कि प्रीस्ट्स कहते थे कि आपने कोई सिन आपसे हो गया, कोई पाप हो गया आपसे, come to the church, offer some money, हम आपके, हम गॉड से बोल करके वो सिन आपका फॉरगिव करा देंगे। तो कितनी करप्ट प्रैक्टिस। तो मार्टिन लूथर, आ, ने इस बात के खिलाफ आवाज उठाया, क्योंकि एक तरीके से प्रीस्ट बिचौले के काम कर रहा था कि आप कोई भी पाप करके आओ, हमें पैसा दो, हम आपको माफ कर, माफ करवा देंगे गॉड से, राइट। तो मार्टिन लूथर ने इसके खिलाफ आवाज उठाई और आइए देखते हैं उन्होंने क्या क्या किया। तो बेसिकली हम इसमें जानने वाले हैं व्हाट वाज प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन। सबसे पहले प्रोटेस्ट रिफॉर्मेशन को शुरू करने का क्रेडिट जाता है मार्टिन लूथर को। तो प्रोटेस्टेंट रिफॉर्मेशन क्या था? It was a sixteen century movement, it was it was a sixteen century movement to reform the Catholic Church dominated by Rome. Martin Luther was one of the main Protestant reformers. जैसे मैंने बताया कि दो, दो, अ, बहुत ही करप्ट प्रैक्टिसेस थी जिसके खिलाफ उन्होंने आवाज उठाया, और मार्टिन लूथर की वजह से रोमन कैथोलिक चर्च में डिवीजन हो गया, right. So several traditions of anti Catholic Christianity developed out of the movement. तो ये था बेसिकली। अगर आपको सम अप करना हो एक लाइन में तो आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे कि Protestant Reformation was started by Martin Luther and it was started against the corrupt rituals and practices of the Roman Catholic Church. इस तरीके से आप लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है हमारा। अगला क्वेश्चन है describe the role played by lending library. सबसे पहले समझते हैं कि लेंडिंग लाइब्रेरी क्या होती है। लेंडिंग लाइब्रेरी मतलब ऐसी लाइब्रेरी जहां पे आप जाएं एक सप्ताह, टेन डेज या फिफ्टीन डेज के लिए आप बुक, यानी फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए आप बुक ले सकते हैं, आप अपने घर लेके जा सकते हैं, ऑफिस लेके जा सकते हैं और पढ़ सकते हैं। तो देखते हैं क्या था। Describe the role played by lending libraries in the growth of readers in the nineteen century. देखिए होता क्या है कि हर पर्सन बुक को अफोर्ड नहीं कर सकता। अब मान लो अफोर्ड भी कर सकता है, इतनी ज्यादा बुक खरीदने की जरूरत क्या है। लेंडिंग लाइब्रेरीज क्या है, चीपर रेट से सारी वेराइटी ऑफ बुक्स लोगों को प्रोवाइड करा देती थी। तो ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि जो लेंडिंग लाइब्रेरीज थी उन्होंने रीडरशिप को लोगों के बीच में रीडरशिप को बढ़ाने के लिए, यानी लोग ज्यादा से ज्यादा लोग बुक्स को रीड करें, इसके लिए किस तरह से इसने क्या रोल प्ले किया, देखते हैं। पहला, lending libraries had been in existence from the seventeenth century onwards. In the nineteenth century, lending libraries in England became instruments for educating white collar workers. किसको किसको एजुकेट कर रहे थे? बिकेम, ध्यान दीजिए कि कीवर्ड पे ध्यान दीजिए, became instruments for educating white collar workers, artisans and lower middle class people. एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था कि जितने भी ये कलरफुल, जितने भी ये हाईलाइटेड कलरफुल वर्ड्स हैं, while writing answers in your school के प्री बोर्ड एग्जाम में या बोर्ड के एग्जाम में आप उसे अंडरलाइन कर देना, यानी इस तरीके से हाईलाइट कर देना, जो जिसके मतलब जिस पॉइंट के बारे में आप श्योर हैं कि वो सही ही है उसको हाईलाइट कर देना, आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे, राइट। ठीक है, तो ये हो गया। अब देखो, white, white collar workers, artisans and lower middle class people को एजुकेट किया। दूसरा, sometimes self educated working class people wrote for themselves, वो अपने एक्सपीरियंस से शेयर करते थे ऐसी बुक्स में। After the working day was gradually shortened, Europe में पहले वर्किंग डेज यानी काम के घंटे, क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ था इंग्लैंड में, आप लोगों को पता ही है, तो काम करने का कोई घंटा फिक्स नहीं होता था। बाद में जो वर्किंग आवर्स था, जैसे मिल्स में या फैक्ट्रीज में वर्कर्स का, उसको कम किया गया। अब लोगों को एक्स्ट्रा टाइम मिलता था तो ये लोग लेंडिंग लाइब्रेरी से जाके बुक लेंड करते थे और पढ़ते थे ताकि वो सेल्फ इंप्रूवमेंट कर सके। आइए देखते हैं। After the working day was gradually shortened from the, ये कब से हुआ? From the mid nineteen century. Mid nineteen century मतलब आप समझ लो, मिड नाइनटीन सेंचुरी का मतलब है एटीन फिफ्टी, एटीन फिफ्टीज के आसपास century. Workers had some time for self improvement and self expression, and workers they wrote political tracts and autobiographies. लोग अपने एक्सपीरियंस से शेयर करते थे या उनकी प्रॉब्लम्स क्या है उनकी लाइफ में, so that other peoples, uh, can know about their experience. लोग अपने एक्सपीरियंस से शेयर करते थे, राइट, बुक्स वगैरह लिख करके। चलिए now next question, next question है हमारा जो कि सिक्स्थ क्वेश्चन है। Sixth question talks about why was the imperial state in China the major producer of printed material, right? ये बहुत ही, it is another very important, uh, most important question. हुआ क्या, आप लोग जानते हैं, जैसा आप लोगों ने पढ़ रखा है कि चाइना में ब्यूरोक्रेसी थी, राइट। तो ब्यूरोक्रेसी के लिए, uh, एग्जाम्स होते हैं और एग्जाम देने के लिए आपको बुक पढ़नी पड़ेगी, अब बुक पढ़ने के लिए बुक छपनी पड़ेगी, राइट। तो इस तरीके से यही एक मेन रीजन था कि चाइना में, uh, प्रिंटेड मटेरियल, uh, काफ़ी ज़्यादा छपाई होती था। ये देख लेते हैं एक बार। The imperial state in China was for a very long time the major producer of printed material. पहला क्यों? क्योंकि China had a huge bureaucratic system. अरे भाई, सिविल सर्विसेज का एग्जाम, जो हमारे, हमारे आप, आप में से ढेर सारे लोग सिविल सर्विसेज एग्जाम की, अ, प्रिपरेशन करेंगे आगे चल करके, अ, आई ए एस ऑफिसर बनना चाहेंगे, तो इसी तरह से चाइना में भी होता था, राइट।
तो China possessed a huge, China had a huge bureaucratic system which recruited its personnel through the civil service examination. अब text books for this examination were printed in vast numbers, और ये इसको वहां का एम्परर, चाइना का जो एम्परर होता था वो स्पॉन्सर करता था, यानी लोगों को फ्री में बुक्स मिल रही थी। सोचो चाइना उस समय कितनी आ, मतलब है ना, फ्री बुक्स, जो बुक्स प्रिंट हो रही थी उसकी, उसके लिए पैसे कौन दे रहा था? चाइनीज एम्परर दे रहा था, कॉमन पीपल को नहीं देना था। From the sixteen century the number of examination candidates, और सिक्सटीन सेंचुरी से क्या हुआ कि जो सिविल सर्विसेज में जो कैंडिडेट्स पार्टिसिपेट करते थे, यानी number of examinee went up. इसका मतलब क्या हुआ, ढेर सारी बुक्स छपेंगी, ढेर सारी बुक्स छपेंगी यानी, और प्रिंटेड मटेरियल की और ज़्यादा जरूरत पड़ेगी, है ना। तो इस तरीके से था। सिक्स नाउ सेवंथ क्वेश्चन हम देखते हैं, how was the increase in demand for books met in Europe in the fourteen century. समझते हैं इसे, देखिए, as the demand for books increased, अब क्या हुआ, जब बुक की डिमांड बढ़ने लगी तो बुक सेलर्स ने क्या किया, बुक सेलर्स ने बुक्स को अदर अदर यूरोपियन कंट्रीज में एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, बुक फेयर्स वगैरह शुरू कर दिया, स्क्राइब्स वगैरह अपॉइंट करना शुरू कर दिया। पहले क्या था, स्क्राइब्स केवल रिच पीपल, जो अल्ट्रा रिच पीपल होते थे, मुकेश अंबानी टाइप्स, रतन टाटा टाइप्स, वो अपॉइंट करते थे। लेकिन अब क्या था, क्योंकि बुक्स की डिमांड बहुत ज़्यादा थी तो जितने पब्लिशर्स होते थे उन्होंने पचास पचास स्क्राइब्स, कैलीग्राफिस्ट, कैलीग्राफर्स को क्या किया, अपॉइंट कर दिया कि भाई लिखो बुक, बुक की बहुत ज़्यादा डिमांड है। एक बार देख लेते हैं क्या कुछ है। So how was the increase demand for books met in Europe. देखो, as the demand for books increased, book sellers and book sellers all over Europe began, पहला क्या किया, एक्सपोर्टिंग द बुक्स, दूसरा बुक फेयर्स, तीसरा production of hand written manuscripts was also organised in new ways to meet the expanded demand. Scribes and skilled handwriters were no longer solely employed by the wealthy or influential patrons, but increasingly by booksellers as well. More than 50 scribes often worked for one bookseller. देखिए, तो जब बुक की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई यूरोप में, तो बुक सेलर्स ने क्या किया, पहला उन्होंने बुक को एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, दूसरा बुक फेयर्स अरेंज कराना शुरू कर दिया, तीसरा उन्होंने स्क्राइब्स अपॉइंट करने शुरू कर दिए, चौथा चौथा उन्होंने क्या किया कि हाँ स्क्राइब्स अपॉइंट कर दिया एंड हाँ स्क्राइब्स अपॉइंट कर दिया। तो ये हमारे चारों पॉइंट हो गए। फोर्टी वर्ड से ज़्यादा आप लोगों को नहीं लिखना है, है ना, क्योंकि टू मार्कर्स में केवल फोर्टी वर्ड्स का लिखना है। क्वेश्चन नंबर एट हम लोग देखते हैं, Who introduced hand printing technology to Japan? Discuss about the oldest printed Japanese book. ध्यान दीजिए, आप लोग जानते हैं कि बुद्धिस्ट मिशनरीज Wood block printing technology China से जापान लेकर के गए थे। हाँ, इससे याद आया, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कि इंडिया में सबसे पहले प्रिंटिंग किसने इंट्रोड्यूस करी थी। ये आपका होमवर्क हो गया। चलिए देखते हैं। तो Buddhist missionaries from China introduced hand printing technology into Japan around seven hundred, 768 to 770. The oldest Japanese book printed in this date, ये डेट आप लोग जरूर याद रखिए, एमसीक्यूज में भी आ सकता है ये। एंड फर्स्ट प्रिंटेड बुक थी बुद्धिस्ट डायमंड सूत्रा, जिसमें 6 शीट्स ऑफ टेक्स्ट है। आज की तरह मोटी मोटी बुक नहीं थी। आप लोग कहेंगे सर बहुत अच्छे टाइम थे, केवल बुक में केवल 6 पेज होते थे, आज तो बुक में छह छह सौ पेज होते हैं, है ना। फॉर एग्जाम्पल एस एस टी की बुक ले लीजिए, है ना। एंड वुड कट इलस्ट्रेशंस, यानी वुड कट से बने हुए पिक्चर्स भी थे इसमें। Pictures were printed on textile, जैसे आजकल शर्ट्स पे प्रिंटिंग नहीं हो, शर्ट्स पे टी शर्ट्स पे प्रिंटिंग होती थी, वैसे वहाँ प्लेइंग कार्ड्स, ताश के पत्ते आप लोग जानते हैं, पेपर मनी, पेपर मनी पे भी प्रिंटिंग होती थी, है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 9, डिस्क्राइब एनी 5, ये बहुत, ये भी another very important question, describe any 5 innovations in print technology in Europe that took place after eighteenth century. ध्यान दीजिए, अगर यहाँ पे टाइम लाइन पे आप लोग ध्यान दो, क्या करा है, टाइम लाइन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, ध्यान लीजिए। By the late eighteenth century, late eighteenth century मतलब क्या हुआ, लेट एटीन्थ सेंचुरी मतलब हो गया सेवन सेवेंटी एटी या सेवेंटी नाइन्टी। उसके बाद क्या कह रहा है, by the mid nineteen century, mid nineteen century का मतलब क्या होगा, मिड नाइनटीन सेंचुरी का मतलब हो गया बाय 1850। उसके बाद क्या कह रहा है, late nineteen century, late nineteen century का मतलब क्या हुआ, बाय एटीन, बाय 1880 या 1890। उसके बाद turn of the twenty, twenty century मतलब ये हो गया, राइट। अब देखिए समझते हैं क्या क्या हुआ। By the late eighteen century the press, press came to be made out of metal. अब मेटल का प्रेस हो गया, यानी प्रिंटिंग प्रेस की और इफेक्टिव हो गया। दूसरा, by the mid nineteen century, ये एमसीक्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, Richard M Howe of New York had perfected the power driven. अब हाथ से चलाना नहीं पड़ता था प्रेस को, पावर ड्रिवन, है ना। सिलिंड्रिकल प्रेस आ गए, पहले वो स्क्रू वाले होते थे जो गुटेनबर्ग था, गुटेनबर्ग, अब सिलिंड्रिकल हो गए। अब स्क्रू तो ऐसे काम करता था, सिलिंड्रिकल हो गए, आज की तरह की प्रिंटिंग प्रेस हो गए, राइट। हाँ, and this was capable of printing 8000 sheets per hour. Third point, in the late 19th century the offset press was developed which could print up to 6 colours at a time, right. तो 6 colours at a time print होने लगा ऑफसेट से। और from the turn of, for, from the turn of 20th century electrically operated press.
जितना चलाना हो दिन रात प्रिंटिंग प्रेस चलाओ, बिजली से चलने वाला प्रिंटिंग प्रेस आ गया, राइट। उसके बाद क्या हुआ, इतना ही नहीं, method of feeding the paper, paper automatic machine में अब हाथ से नहीं लगाना पड़ता था, ऑटोमेटिक वो फीड हो जाता था पेपर। देखते हैं, methods of feeding paper improved, the quality of plates became better, जो गुटनबर्ग वाली प्लेट्स थी, automatic paper reels and photo electric control of the colour register, यानी काफ़ी कुछ चीज़ें बहुत ज़्यादा बेहतर हो गई थी in the as far as printing press was concerned, right. चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है discuss the vernacular press act. इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम आप लोगों को आती है कि यार ये वर्नाकुलर किस चिड़िया का नाम है, समझ में नहीं आता। वर्नाकुलर का मतलब होता है a language spoken by ordinary people of a particular area. अब मान लीजिए पंजाब में कोई रह रहा है तो पंजाब को ऑर्डिनरी मैन के लिए वर्नाकुलर लैंग्वेज क्या होगी, पंजाबी। गुजरात की ऑर्डिनरी ह्यूमन बीइंग के लिए क्या होगी, गुजराती। महाराष्ट्र में रहने वाले, गांव में रहने वाले व्यक्ति के लिए, राइट, जो बहुत कम पढ़ा लिखा व्यक्ति है उसके लिए कौन सी लैंग्वेज होगी, महाराष्ट्र में रह रहा है तो मराठी हो गई, है ना। तो वर्नाकुलर लैंग्वेज मतलब किसी एक स्पेसिफिक एरिया में जो लोग डे टू डे लाइफ में लैंग्वेज बोलते हैं उसे बोलते हैं वर्नाकुलर लैंग्वेज। आई होप आपको समझ में आया। अगर आपको समझ में आया वर्नाकुलर लैंग्वेज क्या होती है, please subscribe the channel and like the video. चलिए देखते हैं, discuss the vernacular press act. ये आपके एमसीक्यू में भी आ सकता है, so be careful and be attentive. देखिए, in 1878 the vernacular press act was passed and it was modelled on the Irish press. MCQ के फॉर्म में आ सकता है। It provided the government with extensive rights to censor reports and editorials. कहने का मतलब कि बिफोर, मतलब न्यूज़पेपर में कोई रिपोर्ट या एडिटोरियल पब्लिश हो इससे पहले उसकी स्क्रूटनी की जाती थी बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट, उसके बाद ही वो छपते थे कोई report, right. From now on क्या था, the government kept regular track of the vernacular newspapers published in different provinces. जाहिर सी बात है गुजरात में गुजराती है ना, कर्नाटका में कन्नड़, केरला में मलयाली, तो इन सब का, इन सब पे ब्रिटिश गवर्नमेंट नजर रखती थी कि अगर कोई ऐसी चीज छापी गई न्यूज़पेपर में या वीकली मैगजीन में जिससे लोग ब्रिटिश गवर्नमेंट के खिलाफ हो रहे हैं, तो ऐसे प्रिंटिंग प्रेस को देशद्रोही, यानी ऐसी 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 न्यूज़पेपर को सीरियस, ऐसी न्यूज़ को सीरियस न्यूज़ बोलते थे। आइए देखते हैं, when a report was just as seditious, यानी ऐसी रिपोर्ट जो कॉमन पीपल को गवर्नमेंट के खिलाफ भड़का रही हो, अगर वो सीरियस मानी जाती थी तो न्यूज़पेपर को वार्निंग देते थे। अगर वार्निंग से सुधर गए तो ठीक है, नहीं सुधरे तो उनकी जितनी प्रिंटिंग मशीनरी है सब कुछ जब्त कर ली जाती थी, राइट। तो इस तरीके से वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ये जितने इसमें क्वेश्चन थे वो एमसीक्यू के फॉर्म में भी आ सकते हैं। तो इस इन क्वेश्चंस की हर लाइन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे ध्यान से पढ़िए, दो तीन बार प्रैक्टिस करिए, राइट। और दोस्तों बहुत ही जल्दी मिलते हैं इसी चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के साथ। Till then Keep learning, keep scoring. Thank you so much.